शेमारू के नए वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें अला यार बना तो बर्तन ही रहे ना सर मुझे तो ये बात पता है पर ये ही बात जाके आप एक्सियन साब को समझाओ ना वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें पारवकट प्रावरकट। वीडियोज आपशने के लिए बात खात है वीडियोज देखने के सब्सक्राइब करें वीडियोज देखने के लिए एक भाल प्रावरकट। सलिबियू। सल्दॅल वियूत सुने सबिड़ी सबसागत सकतों सब्सक्राइब गुलूचा लंबा, फिल्लो दे कारी अगे, बिजली दा खंबा, बिल्लो दो फिट दी, गुलूचा लंबा, आश्कानु देनी हैंगी असी एडवाइस, इश्केज चालन देनी जात्पात साइज, बेशक ट्यूब आग बलुब भी फोडो, पामे मल्टी प्रेक्स भी फोड बहुत रोलूचो पामे मल्टी प्रेक्स भी फोडो, बत टोूच। जयिल्दे लाग जाए सद्ट, ता लाइव रफ ब भर बावर कप। जयिल्दे लाग जाए सद्ट, ता लाइवद पोर 세orenक पावर कफ। अगरूगा जाढ्ट, जय लाग जाए पावर कफ। पतियां जगती रहें और भागते रहें पिझली मेरा नाम अंधेरा नहीं नेरा साहती ऑसे साब से तो मेरा पैदली आया है और अमने टांगे पे आना था मज़ाकता ना करो एंग तुमझाना नहीं तुम्हे पहिचाना नहीं बस ये समझ लो कि जखम देने को पाला और मलब लगाने को पाला रब जूटी बुलाए रोते चेरों से करें दूर उदासी बंदों को कहते हैं मरासी बस जी हमारा आपस में इतना प्यार है जैसे चाबी और ताड़ा जैसे पजामे में नाड़ा हम दोनों एक ही माबाप की गलती के नतीजे हैं और यह अहां मेरी दूसरी बीवी की पहली शादी में तीसरे नंबर का काक्का इसका नाम करंटा जी बत्ती इसकी तेरी तरह मेशा गूर्ली रहती है क्यों इसकी दुखती रख दबा रहा है क्या था बीजली मैक में में नौकरी करनी है और मैंने का गाली कोई नहीं हो चेर्मन अपने करका बंदा मैं तेरे घर का मंदा कैसे हुआ हम भी मरासी तू भी मरासी वाट डियू मीन वह इसका मीन तो यह है कि तू बिल्कुल और चेर्मन तो अपना बहुत ही बड़ा जीनियर है और जब अमरीका वाले ऊपर रॉकट छोड़ते हैं तो तेल पानी चेक करने के लिए अपना अंधेरा ही तो जाता है पुतर मेरी तरफ क्या देख रहा है नौकरी चाहिए तो चेर्मन साब के पैर पकड़ने पैर पकड़ने की कोई जुरत नहीं है आजकल भरती बंद है तो इतना बड़ा अफसर बंद है तो खोल दी मेरी इतनी पावर नहीं है और यह क्या कह रहा है हमने तो सुने तरी पावर ही बहुत है मिस्टर अंधिरा तू तो मुह में 100 वाट का बलब डाल ले वह भी जल जा हो पुतर आगे होके पाव चूँ इनके पर मैंने तो सुना अफसरों की ना जुबान होती है ना पैर होते हैं अभी बताता हूं मैं सिकर्टी पी ए चपड़ा सही जल्दी अंदर आओ धके मार के बाहर निकाल दो हमको बताओ किसको बाहर निकालना हम निकाल देते हैं आप पड़ा सकते हैं अगर अगर पोतना पैदा हुआ ना मैं देखता हूं कोन बता है ने आता है भूत भी नहीं आए तो कोई पड़ा लिखों वाली बात ना हुई अगर अगर अपरो वाली बात करनी थे तो बिल्कुल काटो थीक है सब इनको पता चलेगा के चेर्में से अगर निलिया फिर हमें क्यों गुसा दिया पतीले में हमारी क्यों बिजली काट दी अब बैठो वैसे आप भी क्यों बैठो और मैंने आपको पेचाने नहीं आप हो कौन सर आपकी माता जी के भोग पे लंगर के लिए थालियां हमने सप्लाइग की थी अच्छा आप किसी गुरुद्वारे के प्रधान हो नहीं हमारी फेक्ट्रिया थालियां बनाने का और प्रोब्लम क्या है आपके बन्दे हमारी फेक्ट्री की बिजली का ट गए कहते हैं आपकी फैक्टरी थालिया बनाने की है आप गिलास क्यों बनाई जा रहे हो आपको नोटिस आया था हाँ जी नोटिस तो आया था फिर जवाब दिया था उसका सारे इसमें हमने क्या जवाब देने बरतन तो बरतन होते भले हम थालिया बनाई या गिलास पर बिजली वालों को इससे क्या ले न देना अरे पर हमें पता तो होना चाहिए ना कि आपने कनेक्शन किसले लिया है खेर आप घबराओ मत मैं रिपोर्ट मंगा लेता हूँ ठीक है थेंक्यू सर्पी आप अफ बिजली मैं बिजली है मेरी लाइट फुल आमा बिजली मैं बिजली है मेरी लाइट फुल ओथे पावा में चाननण जिथे बत्ती गुल मेरे डुमके हैं लटा माररे चुमके हैं लटा मारे हट जल के मेरे चेतके मेरे यचित halluc मुठाही कर्यके लट अह्तमारी यॉषी पहल cinnamon जांता है जाट्मूड आदे नेपना न लुपीड़ देया एक शोटब्बीट हो जान्दा दिल दे फ्यूज उडधेया मनेल मेरे चद मुण्ड़या दे नेला नरपिड देया शोटब्बीट हो जान्दा दिल दे फ्यूज उडधेया हाटबीट विच लग दी हीत फिर टूट Offic mandate मेरी चखराच जान्दे रूल मेरे ठुमके, हाई लेट्टा मार दे, चुमके, हाई लेट्टा मार दे, हटके, मेरे चटके, 440 वोल्ट दे, ठुमके, हाई लेट्टा मार दे, लेट्टा मार दे, लेट्टा मार दे मेरे दिल्दे दफ्तर अग्ये लगनी कतारावे डाइरेक्ट कनेक्शन मेरे इश्क दा मगनी हजारावे मेरे दिल्दे दफ्तर अग्ये लगनी कतारावे तायरेक्ट कनेक्षन मेरे इश्क दा मंगने हजारावे कराई सलेक्ट जाओ रिजेक्ट कर सबते विच्छ ही मैट फेक्ट हाई किसदी बना बुलब मेरे ठुमके हाई लाट मार दे चुमके हाई लाट मार दे हटके मेरे चटके 440 वोल्ट दे थुमके हाई लाट अमार दे चुमके हाई लाट अमार दे बिजली, I'm a बिजली बिजली, मैं बिजली हाई मेरी लाइट फुल ओथे पावा में चानड ओथे पावा में चानड जित थे बती गुल मेरे थुमके है लट नाजिर टैंत गन जंब के वर फो ती वोल्टे थुम के लंटा अनत अनल दे आ अकतो यह यह छश्रम नहीं अन्धित सारा आ हम आ केटगे ढ़िए तुने चोन आण यह पिजली तेरे गह आउं का यह बेड़ी जाती है कमाल है और मैं तू तो ह्ही तू वागष ह calculate मतलब जब मैं तेरे साथ नहीं होती तो मेरे बारे में सोछता है मैं कैसारा पंजाब तूझे रोता है में मतलब याद करता है जब ही ढही civ. सारे यहीं कहते है है नो तो और क्या मैं तेरे से अंगरेज जी की टुईशन लेने आता हूं प्यार करता हूं तभी तो इतनी दूर तेरे से मिलने आता हूं अच्छा तु मुझे ये बता कि तु मुझे कितना प्यार करता है किलो मेटरों बता हूं या मीटरों में प्यार की भाशा में बताना करन तुझे इतना प्यार करता हूं जितना जितना चमगादर बिजली की तारों को करते हैं दफाओ शायरों जैसे लफ्स तो तेरे पास है नहीं पर इश्क की खुश्बू पूरी है यह शायर लोग तो आंसों में डूबे टूटे आशिक होते हैं मेरे दिल की रानी तो मेरे पास है अजी पनेश गर का मालिक है पासी अही फैसला कर रहे थे बाला मुझे कहता है तु इस घर का मालक है मैं कहता हूं तू है अब फैसला आप ही करो जी लोग तो ज्यादाद के पीछे लड़ते हैं के मेरी है मेरी है और तुम दोनों लड़ रहे हो कि तेरी है तेरी है वो ज्यादादी कीमत काम हो और इस पें कर्दा ज्यादा चड़ा हुए ठीक है मैं हुँ लाइनमन खंबर हम और यह हमारे जेई घर के मीटर की बात करें हमें पता लगा है के तुम बिजली चोरी करते हो तुम्हारी बिजली तो अब काटनी पड़ेगी उशागल देखियो आपनी जैसे बिना तारों वाला घंबा मजाक और तुमको खंबाराम से मजाक बड़ा महंगा पड़ेगा जहां बाकी चीज़े इनकी दिवार की इंटेविव खाड़ लूँ अब आप यह बताओ पहले चाय पियो गया ठंडा तुम हमें रिश्वत देने की कोशिश कर रहे हो तेरे जैसे आदमी की हम तरह चील ले तू रिश्वत की बात किये जा रहा है शकल देखिया अपनी जैसे बिना तेल का ट्रा इस गंटों मेंसे 22-22 गंटे तो बिजली गुल रहती है तो घंटे के लिए मिट्र लगवा के हमें तुम्हारा इसान जेलना है बिजली का कनेक्शन ना लेना मतलब बिजली में की बेस्ती ही उस जिंदगी में पहली बार इतनी बेस्ती हुई हुई खंबर हम बस निकल जल पुगुरे दिन में चार काम कहता हूं आपको उनमें से एक काम नहीं हो सकता आप से अची तरह एक दम इन एफिशेंट और नालाक स्टाफ है मेरे पास समेत आपके सॉरी सर वैसे उना पंडा ने तोड़ी बेस्ती बहुत किती गल हौली हौली सारे दफ्तर चपहल लगी सर है अच्छा हान जी कोई नहीं एक बार बिजली कट गई ना फिर देखना कैसे मेरे पास रोते रोते हैं अब जर एक्षियन से मेरी बात करो हां जी लो जी सर ऐलो एक्सें दोकाराय स्पिकिंग हां जी दोकाराय जी को मिलाजी जड़ा चेर्मैन साथ बात करें अब क्या हुआ पाले याँक्षन का हां जी सर जी मैं आप गया हूं करेक्षण काटने म्रासियों की बिजली काटने में इतना टाइंब अगर किसी बड़े जम्यदार की बिजली काटनी हो जो कबtwoGen J काट दी है सार मेरा मतला मैं अपने हाथों से काट रहा हूं ये लो जी ये काट दी ओए धुखा राय साब मेरे साथ तो धुखा ना करो सार मरासियों ने तो रोना पीटना भी शुरू कर दिया जी वेरी गुड ये वही न बात और नहीं मेरे साथ पांगा सरी काल सर नमस्ते सर आओ भी आओ मैं आप एक अंतजार कर रहा था काराय मरासियों का काम उनके मीटर के साथ कुटा बंदा हुआ है नहीं जनाब कुटा नहीं बंदा हुआ उनके घर पे कनेक्शन है नहीं तो काटें गया उपर उनकी बिजली काटनी तो बहुत जिरूरी है तब काटेंगे जिए होगी भी कमाल की बात है यार मैंने अभी तो चेरिमें सापको फोन पर कहा कि उनका मीटर दमी आप काटकर रहे हूं वह सर उनके घर पे मीटर है ही नहीं तो उनका खाड़े गया देखो ऐसा करो पहले मीटर लगा दो फिर काट दो गुट आइडिया सर वैसे सर मैं भी यही सोच रहा था वह चुप करो यह पिर इतनी बड़ी सोच कैसे हो सकती है और असरों का दिमाग तो अफसनों का ही होता है क्यों सर थैंक्यू सर हम ऐसा करते हैं पहले उनके घर पे कौन कहता है हो गया नए पूसरा हूँ कि हुआ कि नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ मेरी तो बिजली कटी हुई है और तब तक आप थालियां तो बनाओं जब तक गिलासों की परमीशन नहीं मिलती किस तरह से बनाएं सर पहले मेरी बिजली का चुश्व हुआ करा ओ against ये ये आपने मुझ पे ठोक दिया ये तो बिल्कुल नजाज है मैं तो घुज गया ने पतीले में चलो कोई नहीं विल टेक यू आउट ओफियर पती नहीं हम इन यूर यूटेंसिल आपे काम करो आप ये जाके दोखा राय जी को दे दो मैं उनको कह दूंगा कोई ने जाज नहीं होनी चाहिए थैकि थैकि थैकिसर वाभी वाभी वाभ वे पाले मैं तो आज जा रही हो शौपिंग ना तुझे शरम नहीं आती रोज रोज खाली पर्स लटका के दुकानों में कूमरी होती है यहां बड़ी फेक्ट्रियां लगी होई है ना जो मैं पर्स में नोट भर भर के घूमती फिरो ना पथर भर लिया कर रास्ते में कई अब को छेड़ी देता है पथर नहीं मिलते अब कौन सी उमर रहेगी अब कौन मुझे छेड़ेगा जो ना चेड़े उसके तो मार दिया कर तुझे बड़ी बारी कहा है कि जब मैं शौपिंग पे निकला करो मेरा रस्ता ना काटा कर ना तुझ शौपिंग पर लेने के जा तबी रात को नींद में खबरें बड़ बड़ा रहा होता है ना चार नौजवानों ने लड़की की इज्जत लूटी रदान मंत्री कहता है देश तरकी की रापे है कुषियारपुर में बिजली गिरी सीम कहता किसानों को बिजली मफ्त दी जाएगी लौजी रिष्टेद है एक रिक्वेस्ट है जी वह इदर की रिक्वेस्ट करी कि जा रहा है इस हिदेर को देके बात करनी पढ़ रही है जि दर कर आप ढ़ ने बन बल पढ़ गय जाए ज यह साब बल आपकी गरदन में पण़ा हुआ बल आपकी नीयत में पण़ा हुआ iμέ इतनी लाले नजरों मेरसल सरह हम आपके फायदे की बात करने जी हम तो सब्सकार मेरा चलता है तो बिजली की बात नहीं कर रहें जो पाजलों को लगाई जाती है हम तो चाते थे कि आपके घर में बिजली का कनेक्शन लगा है और आपदा वास्ता हमको कोई कनेक्शन नी चाहिए आप हमारा पिछ्छा छोड़ो जी तुसे यह से आप आपने आपने पटाओ मैं तो चली हूँ शापिंग है बहन जी अगर जाए रहो तो 400 वाट के बलब ले आना गर जगमक करेगा ना कोई ज़र नी यह दो लाटू बहुत है हां भी गालसा मज़ लगी कि आप जग्के दिखाएं कोई रोश्णी ख्यार पाला जी आप हमें 2000 पर दो आपकी स्क्योटी जमां कर दें और साथ ही आपक आज हमारे पास टाइम है नहीं आज हम तुम्हारा कनेक्शन ही लगा सकते हैं जाने दो यार अच्छे बंदे हो तीन मिले से महरान कर रहे हो आज सुबह से फिर लड़का रखा है और एक सरपांच को इतना परशान कर रहे हो तो आम जनता का क्या आल करते होगे सरपांच साब हमने इनको पांच हजार प्या रिशुवत दी है यह फिर भी हमें टरकाई जा रहे हैं ओ जेही साब हम गरीबों से आपको क्या मिलना है देखो सरपांच साब कंदो वाले साइकल पर आएं पहले इनका कनेक्शन लगाओ आपकी अच्छी खातिर दाली भी करे मुझे लगता है हमें इन मरास्यों कि सफारिश माने लेनी चाहिए हो सकता है इस तरह खुश होकर यह कनेक्शन लगवाई लें ठीक है पाला साब और बाला साब की सफारिश है ताल ही नहीं हम सकते नहीं है चलो पहले आपके टूबल करें करते हैं कवाल करती है यार बाद- बाहुतर अपरा कि सफ़्शा इसको कहते रखरें अब हम पाला बाला से पाला साब बाला साब होगे वो इसका मतलब अब चश्में चढः लें चड़ारा यह है अच्छा अब सुन ऐगी तुमझे खिलाएगा कैसे हातों से वो तो मुझे भी पता है सब अधों से खिलाते ह जल ठीक हमां तरों से ख़िला दूँगा नहीं मेरा मतलब रोटी आएगी कहां से तवे से अब तु पूछे कि तवे पर रोटी आएगी देख तू आटा गुंदेगी, आटा गुंदते हो तेरियां चूडियां, छन छन करेंगी, फिर तू अपने गोरे गोरे हाथों से एक पेडा बनाएगी, उसको बेलेगी, उसको तबे पे डालेगी, फिर धीरे धीरे फुलका फूलेगा, तू उसको थाली में सजाएगी, तो फिर म मैं तुझे अपने आथों से खिलाऊंगा अच्छा अच्छा बात सुन तू रोटी कमाएगा कैसे मतलब करन कोई कामकाश तो करना ही पड़ेगा ना कोई नौकरी कर लेंगे या फिर खेती नौकरी के लिए पढ़ाई जरूरी और खेती के लिए जमीन उपड़ाई का अच्छा गमलों में खेती करेगा और प्रोटी लेकर थेरे पास आंगा। काम देखो इल्लीगल है अब बता हमको क्या सपने आते हैं कि आप लोग गलास भी बनाते हो वैसे एकसी इंसाब जिस गिलास में आप पानी पी रहे हो न ये भी हमारी वेक्ट्री का बना हुआ है हो मुकेश हां जी ये इल्लीगल गलास कहां से आगया वही फेक इनको बार हां जी जो दो दर्जन आपके घर भी जवान है वो भी फिंक दू बार शाड़ाप सर जी हमारे फैसला तो हो जाने दो क्यों यूही गलासों को बाहर फिकवा रहे हो वैसे आपको चेर्में साब ने पर उनल ये क्लियर नी किया कि न जायज आपके साथ नहीं होनी चाहिए या हमारे साथ शरी ये तो कोई बात न बनी आप दो लाग फाइन जमा करवाओ बात तो अपने आप बन जाएगी बिजली भी चालू कर देंगे बाकी नकवारी में दूद का दूद और पनी का पनी ह हो जाएगा थाली की थाली गलास का गलास हो जाएगा मतलब हमें पतीले में गुसा के छोड़ोगे काम नहीं करोगे अपने काम की वज़यसे यहां टिका हुआ हूँ तीन सरकारे बदल गई किसी माई के लाल की हिम्मत नहीं है कि जो मुझे हिला सके बक्की जाओ आप अपन का ढूंड़े एक्षिन साब को हिलाने का नहीं नहीं अपना काम कराने का इन्हें कौन हिला सकता है सस्रीकाल जी सस्रीकाल पावर मंत्री के पास टाइम नहीं आ है एक ही मिनिट आया आपके पास बात करने को और कितने बंदे हैं बाड आई वी आई ये बाहर लोगों की इलेक्शन के दिन हैं ना चाहकर भी आपको सबसे मिलना पड़ेगा पता है डिलाएं पावर मंत्री दियां पावरां पढ़ती जंडी वाली गाड़ियां भागती फिर कुर्सियां सलामत रहें चमचे खड़े रहें विरोधी दबे रहें घोटाले ढखे रहें अब ही मरासियो जल्दी जल्दी बताओ कैसा ना हुआ पहले को चाह पानी तो पूछला तू तो ऐसे गल कर राज ऐसे तेरे खेत में की और मीठी पीएंगे और सानु को शूगर होई है यहां मारे पर को चीटियां चटि देख ली हैं पती ठोके के पती रोके पती साब से पीएंगे और दबागे पीने को हमने को ट्राक चलाना और यार आप किस तरह की चाह पीओगे और आप दा वास्ता जैसी मर्जी चाह लाना पर तभीजों वाली चाहे ना लाना तभीज वाली चाहे अरे वो चो तभीज जैसी पोटली की कमर पर नाड़ा बांद के गरम पानी में टपठप करके गोते लगाते हो ना सौर अबदी मुह का मजा इकरकर हो बात न डाल और दूर में सिरी पती डाल पीच कडशी कि लो जले भी मंगा बंदेने मुझ भी बिठा करना होता है को जा भी अभी अभी पूरी बेज़ती करा के जाएगा कसे रहेगी कोई है चलो भी चाही तो आ जाएगी जल्दी-जल्दी काम बता हूँ काम तो जजमान बहुत ही छोटा है तुझे करते हुए शर्म आएगी तेरी आत्मा तेरे को कोशेगी यह कोई करने वाला वह ऐसे काम तो जनता के अपने आप यह जाने चाहिए और काम तो बताओ फुजी रकीदस यह इतना चोटा काम है हमें बताते शर्म आती है अच्छा ठ पड़ा है बस दो चार जमाते की होगी हमने गिनी नहीं फिर गिनते तो हम तब जब हम घर में रहते काम का आज में तने मस्रूफ रहते हैं सौर अबदी किनने का ट्याम ही नहीं लगा है तुमको शर्म नहीं आती चौसी फेल बच्चे को डॉकरी दिलवा रहे है जजमान म अगर तू तीसरी फेल मंत्री लग सकता तो यह चौथी फेल लाइन में नहीं लग सकता अच्छा अच्छा भी मैं कुछ ने कर सकता च्छे मैने बाद मेलो फिर देखोंगा क्या कर सकता हूं मैं लो आगी आपके लिए जूद और जलेबियों को भूक है नहीं चल काका यहा कोई हाथ पल्ला ही नहीं पकड़ा रहे सुर जी सिंग जी कहीं जाने के जरूरत नहीं कोई जक्कर नहीं मारे गाउं के पला और बला मरासी है ना बड़ी ही चलती है उनकी उनको साथ ले जाओ मिंटो मिंट में काम होगा मिंटो मिंट में मरासी वह मजाग तुसी कर रहे हो मजाग नहीं कर रहा जनाब तुम उनको जानते नहीं मेरा अपना टूबल का कनेक्शन तीन महीने से लटक रहा था जरा सा पाले बाले ने कहा जेई ने खुद खड़े होके कनेक्शन चालू कर आया था क्या कह रहे हो तुसी मुझे गाएं के बच्चरे की किसम ये मेरी आंखों देखी बात है नहीं है तो बार तो पीछे खड़ा है मंतरी का चपड़ासी उससे पूछ लो हां जी हमारे मंतरी तो किसी को चाय का कब तक नहीं पूछते पर मरासी वहां पे दूद और जले भी आंखा रहे थे हां चल फिर चले हम ये से पारिश भी लगवा के देख लें सस्रीकाल जी सस्रीकाल जी दस हजार थाली योगंडा भिजवा दो सर लाइड तो है नहीं इतनी थालिया किसे बनाएंगे असर मुझे लगता है कनेक्शन काटे जाने का सारा बोज आपके दिल पर पढ़ रहा है आप ऐसा करो ये दवा खालो कुछ नहीं हुआ मेरे दिल को यार कुछ नहीं हुआ सब्सक्राइब नहीं हुआ थालिया बनाते हो आप कौन से मेक में से हुआ एक्साइज इंकम टेक्स या पलूशन डिपार्टमेंट से वह हम तो ग्राक हैं मैं तो मैडमी बड़े वखरी टाइप टूप की हूं मुझे तो शॉपिंग को शॉक की बड़ा है शुकर है कोई ग्राहका है वरना इस फ्रेक्टरी में ग्राहक कम और चाफे मारने माले जयादा आते हैं मैं तो बड़े ही दिनों से थालिया ढूंड रही थी यह तो मैं इसे यह लेकर आई कि अगर अच्छी और सस्ती थालिया लेनी है तो जीता इंटरनेशन से ले अगर दो हजार पीस लोगे तो पिचत्त लगा लूगा अगर दस हजार लेनी हो तो फिर आपको ठैर ना पड़ेगा यह कोई हिल स्टेशन है जो हम यहां ठैर जाएं ओजी इनका मतलब है के वेट करनी पड़ेगी अब बिजली मैक में ने हमारी बिजली काटी हुई है प् कि बात कर सरदारा कितनी थालिया लो कि मुझे सारे थालिया मुफ्त पड़ जाएं आप तो मुझा कर रहे हो आप क्रों कितनी थालिया चाहिए तुम्हें एक थाली लेने आई थी पर सरदारा तो जो रडालता है तो ले लेती हूं चार बढ़िया क्वालिटी की थालिया बैक करवा जी अरे सुन आठ का बात जा आएगे के लिए भी तो चाहिए होती है ना भाई रेट अपने घर जानी है रेट का क्या मतलब है भावे जी आप पाला साहब को कहके थोड़ा सा हमारा बिजली का काम करवा दो तो कहता है तो मै बोल देती हूं पर मेर को नहीं लगता पाले की कोई सुनता है भावे जी आपको अपने घर वाले की कीमत ही नहीं पड़ता यह लोग जी आठ थालिया और कोई सेवा पैसादारा इनके उपर नाम निलिखाया जा सकता नाम लिखाने से थालिया गुम नहीं आती जी बताओ इतनी स्मूद है कि आप 10 मिनट पेले घर पहुंच आओ गे और अपनी वाइफ के बच जाओगे रोमी इनने प्ली स्ट्रेस ड्राइफ पर लेकर जाओ आए जर बिजली बिजली खाटो यह ले मूह मिठा कर पर हुआ क्या है तेरा उस लड़के से पिजा छूट गया जो तेरी पिछा पड़ा था पीछा नहीं चूटा उसके साथ मेरी बात पक्की हो गई बा या बिजली मैं तुझे एक स्कीम बताओं क्या तूना उसका दिल तोड़ देख तूने ऐसे कर किसी और लड़के के साथ प्यार का जूटा ना टक कर जो नौकरी लगा हो क्योंकि यह सब देख के या तो तरा मजनू पूरे मजनू हो जाएगा या फिर कोई नोकरी या करता है मुझे किसी और के साथ देखके या तो वो आप खुद कुछी कर लेगा या फिर उसको मारते का ओहो यार तो इतनी टेंशन क्यों ले रही है यहां तक हमने नौबते नहीं आने देनी देख पुतर करंट जखम देने को पाला मलम लगाने को बाला रब जूठी बुलावे देख तू अब हो गया है जवान अब तू अपने धंदे के दाव पेज सीख ले एक हाथ में चमोटा पकड़के दूसरे हाथ पर ऐसे मारते हैं वो इसे करके दिखा देते हैं लो अभी द मेरे पूछते क्वेश पूरा अफीम से भराकिमें देदा तू मैं खें सैंबелी यहीं बापु तूना मेरी एक बात कान खोल कर सुन ले और ताया तू भी अपने मैंने यह भांट पुना करके पैसे नहीं कमानने क्या बात अंबानियों के यहां पैदा हुआ है जो तुझे जैदात के बटवार में तेल के कुए आएंगे मैंने भांट पुना नहीं करना तो नहीं करना बस न रोटी गुर्दवारे से आएगी यह लो रोटियां खाओ और किने जाओ ढब मैज रोटियों वहें खुप नहीं तो अधर किसी से मांग लाई आपनियां देख पीछे लिखवाया हूआ है पाले बाले की अपनी तालियां लाय मेरे बेटे तु रोटी खाना नहीं ताइव मुझे भूक नहीं मुझे बूद नीय मजा रहा हूं है इसे क तुम लोग अभी तक मरास्यों की घर बिजली नहीं लगा सके और जनाब अड़े अडिल बंदे हैं किसी की बात ही नहीं सुनते उपर से बेस्ती बॉत करते हैं और किसी काम में बेस्ती करवानी भी पड़ती है और जनाब आप हमारी बेस्ती करो तो धरन से चाती चौड़ी अब किसी एरे-एरे कंज्यूमर से थोड़ी बेस्ती करानी है कब बिजली लगेगी और कप कटेगी सर हमें तो अबने हाथ बिजली कारने के लिए वो लगवाएं तो सही कि नहीं सर नहीं बै नहीं 49.2 की फ्रीक्वेंसी चल रही है पहले हम साथ आट रुपे यूनिट बि बात पहले जा रही है वो बिजली कटने के बाद वो मरासी रोते पिटते ही आये के नहीं आये सर अभी तक यहां तो नहीं आये हो सकता है एक्षिन साब के आफिस के बाहर खड़े हूं एक्षिन को फोन लगाओ और उनसे कहो कि जब तक चेर्मैन साब ना कहें तब तक उनक है लो सर हांजी मैं पेटू चेर्मैन बोल रहा हूं हां साब पूछ रहे है कि वो मिरासी बिजली कटने के बाद है रान परिशान होकर ऑफिस के चकर लगा रहे है ना वह अभी तो हम ही उनके चकर लगा रहे हैं जी हां मेरा मिमम मरासी बड़े परिशान है अभी बी हाध मिलने का टाइम नहीं देरा सर बड़े परिशान है मिराश्य चक्तर लगा रहे हैं चक्कर बेरिग जुट वेरिगुट हाँ वेरिगुट साहब कह रहे हैं कि उनके अच्छी तरह चक्कर लगवाऊ और एडियां किस्वाऊ जब तक साहब के ओडर ना आ जाएं उनकी बिजली पर नहीं करने ओके सार ओके वास्ते मरास्यों के घर बिचले लिए लिए उसी वक्त कार दो नहीं तो चेर्मन साव ने मेरे कील ठोक देने हैं जी सर चेर्मन साब कारपेंटर भी शट अप कि अगर कि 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 अगर्श कि अगर्श कि अगर्श कि कि प्रुड़ इसूज मी जी अप मुझे अप मुझे अ निरमल का घर बता सकते हो जी इस गाउं में चार निर्मल हैं, दो निर्मल सिंग, एक निर्मल कुमार और एक निर्मल कॉर, आप कौन से निर्मल की बात तेर रहे हो? अगर इस गाउं में इतने निर्मल रहते हैं, तो आप इस गाउं का नाम बसी निर्मला क्यों रख लेते हैं, बसी पठाना रखा हुआ है मैं जी एक्चुली निर्मल सिंग का घर ढूंड रहा हूँ, जिनकी पचास एकड जमीन है, फतेगड रोड पर एक तो, फतेगड नहीं, फतेगड साप कहो, और दूसरा, निर्मल सिंग नहीं, सर्दार निर्मल सिंग जी कहो देखो जी, फतेगड साब तो ठीक है, बट मैं निर्मल क्या के सर्दार और बाद मैं जी क्यों लगाऊं क्योंकि सर्दार निर्मल सिंग जी मेरे पिता जी है मैं तो आपका घरी डून रहा था जी आओ मेरे पिछे पिछे में आपको शरम नहीं आती एक लड़की पैदल चल रहे है और आप बड़ी अकड के साथ अपने गाड़ी में बैठे हुए हो आप नहीं तो कहा था जी पिछे पिछे आजो I'm sorry जी आओ प्लीज बैठो जी पैसे बताना तूने ही चाहिए पर मेरा नाम बिजली है कितने वॉट की वॉटो का तो पता नहीं पर कोई हाथ लगाए तो वट निकाल दूगे उसके वैसे मेरा नाम अश्विंदरपाल रितुराज सिंग है अकेले का नाम है या पूरी फैमिली का वैसे लोग मुझे प्यार से आशू कहते हैं आप भी मुझे प्यार से आशू कह सकते हैं मुझे कौन सा प्यार है आपके साथ कोई नहीं जी बिना प्यार से ही कहा लेना गाड़ी रोको सौरी जी क्या हुआ गुस्सा आ गया गुस्सा नहीं आ गया जी मेरा घर आ गया ओ यह निर्मल सिंग जी का गर जिनकी पचास एकड जमीन है जी अब आपने देख लिया हां जी अब आप जाओ बट मैंने तो इनको मिलना था जी वो तो चंदी गड़ गए है दो दिन बाद मिलेंगे यह बात आप पहले ही बता देते वहां आपने तुखा था आपको सर्दार निर्मल जी का घर देखना है वो मैंने दिखा दिया और फिर अपने क्रंट को जटका देने की कोई स्कीम वगरा सोची के नहीं यार एक लड़का है तो सही मेरे नजर में अगर काबू आ जाए कौन तू नहीं जानती तू क्या मैं भी नहीं जानती पापा को मिलने आया था शायदाश फेरा है पर बिजली तेरे पापा से क्या काम है उसको यार पापा की काम का तो पता नहीं पर मेरे काम आ सकता है पड़ा लिखा नौकरी लगा और कार इसके नीचे जूटे प्यार का नाटा करके देदे करंट को जटका देखना मुकाबले में आते ही बंदा बन जाएगा हो पाला जी यह फाम हमने आपका भर दिया है आपने सिर्फ साइन करने हैं स्केरोटी हम आपकी अपने आप जमा क जूता घरवाले जवाब दे देते हैं कि हम नहीं रख सकते दूसरे गुषा करते हैं आपके आगे हाथ जोडते हैं प्लीज प्लीज लगवालो और बिजली लगवाले हम पागल है जो आदर डालें बिजली की अब तो हम लोगों का मजा अक उड़ाते हैं और जब रोज है दुश्मन हो ठोकर मार दिये हैं वह ऐसे निमान अब ले इसने और निकाल अपने त्यार पीच्छे हाट हो हमें हमारा हतियार उठाने दे हमें प्रोग्राम से ना लेट करवाय जा रहा है बड़ी मुश्किल से कहीं काका बाद हुआ हुआ है बिजली लगारो बिजली ल मैंने तुझे कहा था ना इंके बहुत बड़ी सपारश्ण है सर मुझे तो लगता है मंत्री साबने आप कहा है इनको और कनेक्शन लगा लेए तो कहता हुआ कि इनके पैर पकड़ लेते हैं यूँ तो घुख जाएंगे ने में पदील में एप धिह सम्मीन पूर्य बूकर ब्लजनर इसम्मा आप Christian euro. I mean Serdar Nirmal Singh G loop मैं काफी देर से घंटी कोई खोली नी रहा आप अखबार नहीं परते? अखबार टार में चपाय कोई नई जी अखबार में ये लिखा है कि आज बजलीका काट है तो घंटी कैसे बज़ेगी? आपका इलाको तो बहुत ही बड़िया जी, अख़बार के हसाब से लाइट आती जाती है हाँ जी, चार घंटी अख़बार के हसाब से आती जाती है बाकी 15-16 गंटे बिन अख़बार मुताबर वैसे काम क्या आपको पापा के साथ? मैं जी, एरिया मैनेजर हूँ एक मल्तिनेशनल कंपनी का जिसका नाम है Green and Greens Limited हम किसानों से जमीन लंबे समय के लिए किराया पर लेते हैं मतलब की लीज पर और हम किराया भी बढ़िया देते हैं जो सबजियां किसान बोएंगे, उन्हें हम खरीदेंगे भी ये इतनी सारी सबजियों का आपने लंगर लगाना है लंगर ने लगाना जी, हमारे अपने वेजेटेबल स्टोर्स है हम लोगों को बढ़िया सबजी देते हैं सारी बाते आप बाहर ही पूछेंगे, अंधर नहीं बुलाएंगे मैं भूली गई, आओ कमाल है भिजली जी, आप क्याने से भिजली भी आगी क्योंग भी बाले, हाँ भी पाले लोगों के गर दहीं नहीं जामता है, इनके गर पुतर जाम पड़ा है जखम देने को पाला, मलम लगाने को बाला, जूटी बुलाएं काके कि आने की अडोसियों परोसियों को लख लख बधाईयां हो दूर शावाशे, वो बधाईयां मुंडे के बाब को देते हैं, तूडोसी परोसियों को दिये जा रहा है अब बड़ा होके काके ने काम भी तो पड़ोसियों के आना था है ना सोडा की बड़े हो के चिंगार यहां छोड़ेगा अब अच्छो है वो भी बाले है वो बेटे का नाम क्या रखना है जो मर्जी नाम रख लो लोगों ने तो उसको ओय ओय करके बुलाना ओय भूतनी के दर आवे अच्छो है बास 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 ये लोग पकड़ो अपना शगुन 100 रुप्या और सरदारा लोग तो बिली के बल सरदार रुपई या 500 कम से कम डबल दे के 1000 तो पूरा कर रहे हैं अभी बच्चा ने बड़े होके लाखो जारने है तेरे चलो चलो 500 बहुत है बहुत है इक रुपय का शगंडाल के तीन बर पलेटे साब कर गया तो सरदारा तीन हजार की तो हमने जुगते सुना दी तू पाप की वेल बढखाना किसमत लाना बाक्यों को देने की आदत लगाना लोगों के पुत्तर जम तरे नहीं पेशक नाहीं जमें मैंने का आप मरासिय रोटी खाके जाना ओ जी बीबी जी हम तो खाकी जाएंगे पर वो बाहर दरी पर बिजली महक में वाले बैठे हैं राबदा वास्ता दो दोनी वाले उनको भी डाल दो जेही और लाइन मैं नीचे बैठे हैं आप लोगों का धिमाग खराब हो गया हमा हमारे घर वाले से बहुत ज़रूरी काम आप हटो Québec जैनाब जरा बैधन को कहके मेरी पीजली बाहल करवा दो मैं दिंख़ा पडंग पर सब्ल मुझे कहते हैं पाले-बाले कि बजरी महख्मे में चलती ही ऑभी जलबा दिखांते यह बुण फीशी सफारिश करो वी पर सै in कर दो चले हमने हर जग मक कर देनी है तुमने कर दो हम तो हमने उपर से प्रैशर में आज तुम पर उपर से प्रेशर है तो हमारा मीटर लगा दोगे कल को प्रेशर फोस हो गया हम किसकी मां को मार्सी कहेंगे ओहो तुम पहले सुर्जीत का कनेक्शन बहाल करो ठीक है सर ओखमाराम बेना उपर बताये ना पहले इनकी बिली का कनेक्शन चालू करते बाके सर मुझे लगता नौकरी बचाने का यही एक तरीका है इनका काम तो हो जाएगा फिर आपका बिली का कनेक्शन पहले जु तुमको काये वो काम तो करो अपने बारे में अम शाम को सोच लेंगे पिछे एटो पिछे एटो थाई एवनको यह देते नहीं है तारी एक बास समझ में आती इनके बास गिदर सिंगी कॉन सी है बिजली बिजली क्या हुआ तो आज कल मुझसे मिलती नहीं तो मुझसे नराज है नहीं ऐसी कोई बात नहीं चला फिर कहीं बैठके बाते नहीं आज नहीं किसी और दिन आज मुझे बहुत काम है बिजली तू है क्या कर रही है और मैं तो जुत्ती देखने आए थी पहनने के लिए मारने के लिए जो दोनों कामा जाए अच्छा यूलाफ कोल रिंग मैं भी लसी पीकर आई हो तेरी पापकसा जमीन की बात बन गई हां मेरी बात हुई थी वो कहते उनको दो दिन सोचने का टाइम चाहिए अच्छा ये कार चलानी मुश्किल होती है ओ बिल्कुल भी नहीं अगर साथ मेरे जासा को इस्ताद हो अच्छा कितनी लड़कियों को सिखा चुके हो ओ मैंने को ड्राइविंग स्कूल खोला हुआ है अगर नहीं खोला तो फिर खोल लो क्योंकि तुम्हें मुझे सिखाने के बाद एक्स्पीरेंस हो ही जाना है हाँ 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 मैनने जिलानी हाँ हाँ हुआ झाल तू मेरी तरफ क्या देख रहा है? मैं यही देख रहा हूँ कि रबने तुझे कितना सुन्दर बनाया है अच्छा? तु जूट भी बोलेता है तु शीशा तो देखती होगी, वो तो नहीं जूट बोलता तो तुझे मसका लगाना भी आता है मुझे तो लगाता तुझे सिरफ कार चलानी आती है चल छोट, और बता अपने बारे में कुछ पहले तु मुझे ये बता कि तुझे अचानक कार चलाने का शोक कैसे पैदा हो गया मैंने सोचा, जिससे मेरा ब्याह होगा, उसकी अपनी कार होगी और मेरी अपनी बड़ी आसिकार होगी कार जब आएगी तब आएगी चलानी तो आनी चाहिए आशू, अगर तेरी कोई गर्फरंड होती और तेरी को मेरे साथ ऐसे देख लेती, तो फिर वो क्या करती? वेरी सिंपल, तेरा सार फाड़ देती वहाँ वो वस दाट, कौन थाव़? अशू, फगेड़ेट, होगा कोई पागर, या कोई आशक वहाँ अच्छा प्सुन, जब हमारी शादी हो जाएगी, तु मुझे खिलाएगा कैसे? हाथ उसे जब मैं तेरे साथ नहीं होती, तु मेरे बारे में सोचता है मैं के सारा पंजाब तुझे रोता है, याद करता है, जब भी यहाँ पावर कर लगता है, सारे यही तो कहते है हाई और बिजली, यह मार गी बिजली है यह शायर लोग तो आंसों में डूबे तूटे आशिक होते हैं मेरे दिल की रानी तो मेरे पास है हृँ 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 करंट तो फर्ष पे क्या कर रहा है यह पिस्तौल चली नि यह तो पुरानी और खराब पिस्तौल है यह तो पाले बाले को किसी जीमिदा नहीं नाम में दी थी यह चलती थोड़ी नहीं और अध्याय थी तो आई थी वो तो बहार ट्रांसफोर्मर में पठाक का पढ़ा था जहां पठाक का पढ़ना चाहिए था वहां तो पढ़ा नी बेटा तो ठीक तो है ला सीशा सी कुछ ना हो तेरे लिए नहीं ताही मुझे ना भूग है और ना प्यास सर आजाओं सर मिठा ही सर मेरी वैक्टरी की बिजली बहाल हो गई मैंने एक्षिन को कह दिया सर चल अचा हुआ तेरा काम हो गया सर एक्षियन तो बड़ा कुटा बंदा है पता नी सीम के गाम का जो उसे कोई हिलाई नहीं सकता ये तो मैंने पहले वाले से का तब जाके मेरा काम हुआ है पाले भाले उन मरासियों के कहने से तरह काम हुआ है उनका क्या तालूक है हमारे मैक में से भई है लो सर ये क्या कह रहे हैं उनके कहने पर तो जैई और लाइन मैन सारे काम चोड़ के भाग खड़े होते अच्छा ठीक है आप जाओ और ये मिठाई भी अपने साथ ही ले जाओ सर मिठाई तो शगन है रख ले जाके पाले बाले के साथ ही खरो ठीक है आउट पता नहीं पतीले में घुस किया हूं या निकल किया हूं समझ नहीं लगा है हालो हां जी साब आदुर जी यह सुर्जीत थाली वाले का कनेक्शन किसके करें पर रिजूम किया गया है बई सर मेरे साब से उसका कनेक्शन कटा हूए जी अच्छा वो अभी मिठाई लेके आया था मेरे लिए अपने कनेक्शन के बहाल होने की खुशी में ओ सर कई इंडस्टी वाले ऐसे होते हैं अगर उनकी बिजली काड़ तो पागल हो जाते हैं अच्छा वो पाले-बाले का क्या होना है जी बीना बिजली के उनके घर वाले खुदकुशी करने की सोचते होंगे जी बापा ब्लैक्शिप हेव यू एनी बूल ये सर्ट ये सर्टी बैक फूल हे मैं वाट यू दूग हें इंतजार मॉद्दा उमाराज गाड़ी के निचे मरना चाते हो तो भूल जाओ गा कि हो गया दिल रोपेया मेरी जिन्द गई की करन मैं मुक गया मैं तुट गया गल खेंड गई की करा कि ये मेरा हाल होया कि ये मेरे नाड होया ए जग जान दानी मेरा दिल जान दानी जा मेरा रब जान दानी मेरा दिल जान दानी जा मेरा रब जान दानी मैं खो जल भी हो वे ना मैं खो मर भी हो वे ना मैं खो मर भी हो वे ना हो के तेरे संग हुन इसके दे रंग कोई होर मान दानी हुआ मेरा दिल जान दानी जा मेरा रब जान दानी जा मेरा रब जान दाली दवन हो जाएगी दुनिया तेरे पीछे भागेगी मैं कौन सा किसी की जेब काट के भाग रहा हूं ओ जेबे तो लोगों की कट जाएंगी जब तेरा कॉंसर्ट सुनने के लिए धक्का मुक्की होगी देख मैं एक मशूर एल्बम म्यूजिक ड्रेक्टर हूं हमारी अपनी ए इसका दिल ताजा ताजा ही तूटा है सर जी तूटे दिल को एक्स्प्रोइट करो हाँ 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 हमें पता है कि तेरा दिल किसी बेववा लड़की ने तोड़ा है इस दुनिया में हजारों लड़कियां पैसे के लिए लड़कों के दिल तोड़ देती है उन क्यों दस थांसे, दोड़ेयां क्यों दस थांसे, जदों सी तुनार जाड़े, जान जाजे सी खयार होने, क्यों पछान दानी, हुँ मेरा दिल जान दानी जा मेरा रब जान दानी हुआ मेरा दिल जान दानी जा मेरा रब जान दानी अरे पाले यह क्या ठक्ठक हो रहे है क्या हमारे गण में कोई चोर दो नहीं पुर सोही रहा है आप पही ठाक का अर्गे चले जाएंगे मुझे लगता है चोर ही है लगता है बार के गाउं के हैं हमारे गाउंवालों को तो सबको पता है कि यहां सफा चाटा है यहां उन्हें क्या मिलना लुआ हमसे कुछ नहीं मिलना हमें तो उनसे कुछ मिल सकता ये न वसाथ में जलेबियां लेके घुम रही है तो बाते ही लिई करता रहेगा यह के पळेगा अच्छा पकड़ा मेरा वह चमोटर तो ल। haZam analyzing on assist तो तो पाइप जो नहीं तो नहीं हम चोर नहीं हम तो भीजली वाले हो फिर आधिरात को हमारे घर में सेर्ड कर लगा रहे हो हम तो बाहर से तार डाल के अंदर मीटर लगाने आए थे हमें उपर से हुकम हुआ है कि सुबह आने से पहले-पहले मीटर लगना चाहिए जी साले उपर से का धरमराई ने हुकम किया धरमराई नलाग अक्षिय तो खराए था जी यार पाले-बाले की बड़ी पहुंच है ओ हाँ यार यह तो मैंने पहली बार देख्या के बिजली वाले आदी रात को किसी के घर में कनेक्शन लगाने आया है कभी देख्या है आपकी बहुत मेरबानी है जी इतने बिजी शेडूल में से आप टाइम निकाल के आयो जी मुझे तो हरोज यही सपना आता है कि हम एलेक्शन पावर शॉर्टिज की वज़े से हार गए सर एक होमोपैथी की मेडिसन होती है एकोनाइड सोने से पहले एक डोज लिया कीजिए मन पर कोई भार नहीं रहेगा सर वे तुम मेंबर जेरेशन हो या होमोपैथी के जब सीम साब ने किसानों के लिए मुफ बिजली अनौस की थी ना जी वो भी एकोनेड के डोज लेकर सोया करते हैं और सार कई स्टेटों के मुख्ध मंत्री तो इस तरह की सबसीड़ी अनौस करके अफीम का गोला काके सो जाते हैं तो मैंसे डॉक्टरी नुसके ना बताओ मुझे मुझे को ऐसा तरीका बताओ कि हम किस तरह पंजाब में बिजली की कमी पूरी कर सके सर सोलर पावर एक ऑप्शन है वे देखा है धूप में सारे बाल गए यह देखा है धूप मेरे भी ऐसी गए है बिल्कुल सर ठीक कह रहे हैं सार विंड मिल्स भी लगाई जा सकती है वो बिंड मिल चलाओगी किसके साथ पंखा गुमा गुमा के बाते करते अब मेरे हिसाब से मोटे मुर्गे फसाने पड़ेंगे जी मतलब स्टेट में पावर प्लांट खोलने के लिए न मोटी असामियों को नियोता देना पड़ेगा जी मुझे लगता अटॉमिक पाव करने के लिए या मुझे शर्मिंदा करने के लिए बैठो यहां पर सॉरी सार हल मैं बताता हूं तुम ऐसा करो कि जब तक पावर का पर्मानेंट हल नहीं निकलता अखबारों में बड़ा सा इस्तिहार दो मेरी फोटो दो और साथ में सीम साब की फोटो दो और लिखो कि क्या आइडिया है वाँ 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 डैड यही घर है उनका आप चलकर अंदर बात करो मुझे ज़रा एक जरूरी काम है पुत्तर तेरे बारे में तो गल करने आए हैं तू का जा रहा है समझा करो शर्म आरी है इसे मैं जर आया अभी आया ओके चलो जी मारो जी बैली तू मुझे नहर में फैंके मारना चाहता है अजी हम कौन होते हैं आपको मारने वाले हम तो खुद आप पर मरे हुए हैं तू इतनी लेट क्यों आया है विजली मुझे तुम्हें एक सर्प्राइज देना था शर्प्राइज कैसा सर्प्राइज यह तो तुम्हें घर जागे परा चलेगा वाह जी यह तो कमाली हो गया हमारे भाग भी कितने अच्छे है घर बैठे बठाए इतना बढ़िया रिष्टा मिल गया देखो जी कई रिष्टे तो ऊपर से बनके आते हैं कुछ बच्चे आप बना लेते हैं चलो जी बच्चों की खुशी में हमारी खुशी है आप तो बस मुह मिटा करो जी जी शुक्रिया जी वैसे बिजली कब आएगी बिजली का क्या है जी आजाए तो चाहे अभी आजाए ना आए तो सारी रात ही ना है जी बत्ती की बात कर रहें जी अपनी बेटी की नहीं ब और मेरी जो कंपनी है, वो मेरा डेपार्टमेंट भी चेंज कर रही है और अब वो यहां एक पावर प्लांट लगा रहे हैं, जिसका मैं चीफ कॉडिनेटर भी हूँ तुम मेरी बात सुन रही हो? आँ, मैं सुन रही हूँ आच्छा, तो मैंने क्या कहा? तुने यही कहा ना, कि तु सिस्पेंट हो गया है, काटो यह देखिया, ठाइरो, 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 किस से पूछ के काटा है कनेक्शन है, आपने किस से पूछ के लिए कनेक्शन? जेही साब ने अपने हाथों से लगाया है और इन्फोर्स्मेंट ओफिसर ने अपने हाथों से काट दिया यह एलेगल कनेक्शन है, मुझे समझ नी आती, हैस् ट्योग साब ने अपने अप कैसे कनेक्शन बाहल कर दिया पागल मैं तो बिल्कुल ठीक हूं पागल तो तू लगता है जिसे सस्पेंड होने का डर नहीं लोटे बेले माये ह्याना अनपकामा करनेकदा अंदर जामा विजली बेटा आज का दिन तो बहुत बढ़िया जड़ा है हमने तेरा रिष्टा पक्का कर दिया है रिष्टा पक्का कर दिया मुझसे बना पूझे अगर तू बताएगी नहीं तो इसका मतलब यह तो नहीं कि हम तेरे दिल की बात समझते नहीं क्या मतलब उसके मम्मी पापा आप आये थे तेरा हाथ मांगने इतना बड़ा खांदान इतना बढ़िया लड़का हमने तो बस हा करती कौन से लड़का जिसे तू चाहती है आशू हम यह बताते हुए बड़ा फकर मैसूस कर रहे हैं कि करंट क्याम पुरी जी की नई अलबम दिल रोपिया जिसकी एक महीने में ही पांच लाग सीडीज बिक चुकी हैं वो अपने आप में एक रिकॉर्ड है इस खुशी में हम करंट क्याम पुरी जी को टक टका टक टिका कर एक नई गाड़ी तकेरो इनाम में देते हैं इन्होंने बैजा बैजा करवा दी शिद्वन शिद्वन करवा दी मेरा ख्याल है कि हमारे मार्क्रेटिंग मैनेजर साब भी दो बाते कहने के लिए बड़े उताव ले हुरें मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं कि क्याम पुरी जी के गीतों में इतना दर्चिपा है कि इनी का एक गीत दिल रोप्या सुनकर हमारे मालिक की लड़की अपने अरपती मंगेतर को छोड़कर इनके ही अपने ड्राइवर के साथ भाग गई अब मैं क्याम पुरी जी को गुजारिश करूँगा कि वो अपनी एल्बम का सूपर हिट गीत उसकी दो लाइने गा कर सुनाएं क्याम पुरी जी कि हो गया दिल रोपे यह गाना उन सभी लड़कियों के लिए है जिन्होंने जाने अंजाने ही सही पर किसी सच्चे आशिक का दिल दोड़ा है परिया लगने लगती है वह क्या बखवास कर रहा है पाले मैं तुझे लग रही हूं ना अब तो दो गूट पी रखें आप तो तु परियों से बड़िया लग रही है पटी चुरे ना कर पता जब मैं ठारा साल की थी तो गाओं के सारे लड़के मुझे कहते थे परी तो ममालनी से मिलती हैं बखवास करते थे वह ऐस्वकर तेरी आंखें आपस मेनी मिलती थी हमालनी से घाग मिलनी है तुम बंदे हो कि जैनवर बिन्न दर्वाजा खटखटा अंदर चले आरे हो पैंजी हम तो यह चाहते हैं कि आपके घर में बिजरी लगी हो जी घंटी लगी हो और दर्वाजा खटखटा आने के हमें जुरूरती न पड़े यह कौन है यह मेले साब है जी कहां के नहीं है तो यह हमारी सफारिश करने हैं बस आप में पाले बाले से मिलवा दो ओ पाले बाले ने मिलना वो क्यों जी बाले की तो पाकिस्ताइन से मारासन सहेल लिया हुई है वो तो इसको पहारों में गुमाने लेके गया है तो पाला जी को तो मिलने पाला तो बिलकुल ही नहीं मिल सकत उसका तो साथ बजे टाइम हो जाता है घंटियां बजने लगती है गलासियां खड़कने लग पड़ती है लो देख लो है बांड लेकिन शौक सारे राजाओं मारा जाओं लो क्या कह रहा है नहीं जी मैं थोड़ा से प्रैशेट डाल ला थे इन पर भाई जी दरबार मैं हारे हुए हो अगर जीते होते तो बेस्ती और जादा मैसूस होनी थी आओ चलें गाल चुनों वे उई शत्री काल तो बुलाते जाओ लो आरे हुए लीटर के सवारश पर लाना है नहीं चाहिए वावा क्यामपुरी जी मजा आगया क्या तेक दिया है आपने बैगा बैगा अब क्यामपुरी जी वए पैजा पैजा करवादी आपने आपको नहीं जांता है सबसे पहले तो आपको आपकी अल्बम की सकस के लिए बहुत-बहुत मुभारक बाग है मैं आभी-अभी कैनेड़ा के वापिस आई हूं मानना पड़ेगा आपकी अल्बम ने तो वहां भी धूम अचाई हुई है पुर्जा जी आपके जैसे मशूर सिंगर के मूसे तारीफ के दो लफजी मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं सच कहूं तो जब मैंने कैनडा में पहली बार आपका गाना सुना था ना दिल रोपया मैंने तो तभी डिसाइड कर लिया था कि इंडिया वापीस आते ही सबसे पहले मैं इनको मिलूंगी यह तो मेरी खुछ नजीबी है पर अभी मुझे माफ करना मेरी कंपनी वालों के साथ जरा मीटिंग है हम लोग फिर कभी मिलते हैं अब इनकी डेट्स हमारी कंपनी के बास है अब यह आपके लिए गाना नहीं गा सकते सब्सक्राइब आप ऐसा करो यह नोटों का बैग ले जाकर किसी और सिंगर को दो सॉरी मेरी बात तो सुनो एलो हम फोन मेरा है हालो हम आप अश्रिकाल जी ए कंपना बोल रहाँ जी कॉन से कंपना प्ल रहा हु हम इचिए जी आपको आलवम इनक्यों था था थी थेंक्यों से कंपने थेंक्यों अब तो आप इंटेनेशनल स्टार बन गए हो इतने बड़े सिंगर के घर पे बिजली ना हो अच्छा नहीं लगता है मेरी बात मानो ना तो बिजली का केनेक्शन लगवाई लो हाँ चलो लगा दो मैं बापोर ताय से बात कर लूँगा कोई क्या हाँ? क्या हाँ? मनें! मनें! अईज़! क्या है? क्या हाँ? मनें! मनें! कर दो दो आपकर देख लिए और आपकर ने तो देख लिया करो यहां माफ करना मेने तुझे देखा नी एक्स्कूज मी इसकूज मी करन तुझे तेरी आल्बम की सक्सेस की लाख लाख बदाई दिल रोपया इतना इतना बढ़िया नाम तुझे सूजा कैसे वैसे तो जब दिल रोता है ना बिजली सूजता तो कुछ भी नहीं पर अंजाने में दिल के वलवले जुबाँ पर आई जाते हैं खेर तू मेरी छोड़ तू अपनी सुना तेरे उस अमीर दोस्त का क्या आल है मेरे पेरेंस उसके साथ मेरा ब्या कराना जाते हैं अच्छा यह तो बड़ी खुशी की बात है तुझे भी मुभारक पर करन तुझे पता है कि मैंने तुझे दिल से प्यार किया है क्या प्यार तू हस रहा है मैं मैं आसों के सलहाब में इस कदर डूब गया था बिजली के तुम सारी लड़किया ना एक जैसी होती हो जहां पैसा मिला बस उसके पीछे तुम मुझे गलत समझ रहें तुम्हें अच्छी तरह समझ रहा हूं तुने तुने मुझे धोखा दिया चल ठीक है पर अपने उस अमीर दोस्त को तो धुखा मत दे हुखा याँ कर्यों कर्यों जो आष्दे खलो当 मुझे दो आ ज छक हां तुम podia मुझे एए और भत! कर्यों मिला बस हो था एज जो अस दे गलसी अज्ज होए बेवाने, जेडे अपने कल सी सिख्राद की पासी प्यार, सिख्राद की पाद मार इश्क तेरेच बंद सी अक्वियां, जद खुलियां समने चल सी अज्ज होए बेवाने, जेडे अपने कल सी सिख्राद मादे, याता तेरेगे सहादे सिख्राद मादे, याता तेरेगे सहादे बेखत रादे नड़ लाई, लाके असी कजर गवाई बेखत रादे नड़ लाई, लाके असी कजर गवाई जितले अजारा सन्जार इश्ग के दिवादी के हार इश्ग देने चेपांद सी अखियां, जद खुलियां समने चल सी गल बेवस होई, जो वस दी गल सी अज होए बेवाने, जेड अपने कल सी बेवस होई बेवस होई मिला की तेरे होके, कमेणे होगे दोरोके बेदर दे दरद नाया, क्यों एटाके द कमाया नाया, क्यूं एटाके द कमाया चद गये है अद विचकार, लके असीयाद लाबार इश्क देरे चे बनद सी अकीयां, जद खुलियां समने चादल सी गल बेवस हुई जो वस दी गलसी अज हुए बेवाने जेडे अपने कलसी लो जी बाला जी आपको बहुत बहुत मुवार के मीटर हमने आपका लगा दिया अच्छी तरह चेक कर भी लिया मीटर चलता भी है के नहीं चलेगा अगर को पत्ती पंखा चले तो और ना हमारे घर में कुल पंखा है ना बलब है चलना क्या इसने मा का सिर है निकाल के ले जाओ जिए अपना मीटर ना जी ना आप फिकर ना करो त्यूबे पंखे हम ले आते हैं सोना पंखे के नीचे मुझे तो एसी चाहिए हूं माफ करना जी मैंने तो सुना था के मरासियों को ठंड बहुत लगती है तुझे क्या होई हम एसी की उल्टी तरफ खाट डाल लिया करेंगे जिस तरफ वो गर्मी चोडता है सर जहां इतनी बाते मानिया एसी का भी कड़वा घूड भरी लो कड़वे घूड से याद आया जे कड़वा घूड भर नहीं जा रहा है तो एक बोतल ही पकड़ लाना रात को लाइटों की खुशी मना लेंगे शगन वाली खड़िया एक अच्छी बोतल लेके आना और साथ में मुर्गा जरूर लेके आना भाई इसका मतलबे कि या जरो टिशेटी ना पकाऊं तो देखना कहीं रोटियों पे मक्खनी ना लगवा लाना आधा गिलों की वैसे ही टिक की पकड़ लाना आप ही लगाते अब जरूर लगा दिया साब जी और कागजों में भी दिखा दिया कि मीटर पिछले दो साला से लगा हुआ है और साथ ही हमने यह पनल्टे डाल देनी है कि इनोंने दो साल का बिली निबरा जब आया ना उन पहाड के नीचे तो अपने आप एसी पंखे और मुर्गों का ख तु के थाषरा है? वर यह ढ़से दो ऐन रहुता है तो निकलाई थी जी का तरेंकियुसरा मृट मखे थी जाचार वार पिरेंक हमारी कमनी रोपड मेंक थाषोप्लाट का पावर प्रन आ तो सागा नुड़ो एसरोड गए श्मुरार निचाकों से टूरॉर उच्छ reasons जब आप इसे अप्रूव करेंगे अप्रूव तो मैं कर दूँगा पर एक शर्त है आपना मेरे सानिनलो को इसमें अपना पार्टनर ले दो सर आपके सानिनलो को कोई पावर प्लांट का तजूरबा उसको तजूरबा है ये नहीं है पर मुझे लगता है तुम्हें काम करवाने का कोई तजूरबा नहीं है नहीं नहीं सर वैसे इसा गुड सजेशन बट मुझे फिर भी एक बार अपनी मैनेजमेंट से बात करनी पड़ेगी तो जाओ करो मैनेजमेंट से बात फिर आओ मेरे पास ठीक है सर थेंक यू हाँ जी बोलो लो जी मीटर दिया है आपका काड़ यह आपका दो साल का बिजलिगा बिल असी हजार अगर आप बिल भरेंगे तो कनेक्शन दबारा लगेगा अगर नहीं भरेंगे तो जुर्माना देना पड़ेगा अगर फिर भी नी भरेंगे तो मैडम जी आप अंदर भी हो सकते हो ने दो दिन कुए तो में मीटर लगाए दो सालों का बिल कहा से आगया ये तो अब आफिस जा की पता लगेगा कोई नी लगो जा के लाइन में चले सर जाना पड़ेगा इनोंने कौन सा मीटर कार्ट में के खीर पूडे खिलाने सर जी ये आशू जी है सर हाँ जी बताईए सर वी रिंटरसेट इन सेटिंग आप फिफ्टी मेगवाट पावर प्लांट इन दे स्टेट सर अभई काका हिंदी में तेरा हाथ तंग है सर क्या मतलब मतलब है काका जी मंतरी जी का अंग्रेजी में हाथ तंग है मंतरी जी का मतलब है हिंदी हमारी मातर भाषा है हिंदी में बात करो सर हम ना इस सूबे में 50 मेगवाट का पावर प्लांट लगाना चाते हैं ये तो बड़ी अच्छी बात है वई, पंजाब को पावर की बड़ी ज़रूरत है सर यही प्रपोजल में ने चेर्मन सर को भी दी थी, ये उनको भी बहुत पसंद आई बट उनका कहना था कि उनके सान इनलो को इसमें पार्टनर बना लो उन्हें जो कहने दो कहते हैं, हम हाथों आथ तुमारी सारी फॉर्मैलिटीज पूरी करा देंगे तुमको, हमको, सब लोगों को पावर की बड़ी सक्त जरूरत है बिलकुल सर, यही बात कई अफसर समझते हैं नहीं? वो सब समझ जाएंगे, वो बस तुम मेरा हिस्सा रख लेना हिस्सा? हाँ, मेरे ब्रदर इनलो को अपना पार्टनर बना लेना सर, इस अ गुड सजेशन बट मुझे फिर भी एक बरी मैनेजमेंट से बात करनी पड़ेगी वो ऐसी बात है पहले करके आया करो ना या इसे बंदों को साथ लाया करो जिनको फैसला कर रहा हूँ तभी तो हमारे भुल्क में सारे प्रोजेक्ट लेट हो जाते, क्यों जी? बिल्कूल जी ठीक है सर, थेंक यू सर, रिपोर्ट आ गई आपके इलाके में हर घर में बिजली का कनेक्शन है अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड पर सर, वो जो क्यामपूर में मिरासियों का घर है न उन्होंने बिजली का कनेक्शन नहीं लगवाया वे, ये वही मिरासि है न, जिनके लड़के करन्ट कायमपुरिया की आजकल बड़ी गुड़ी चड़ी हुई है ये वही है सर वही है तो एक घर के लिए हम इलेक्शन में दावा करने लायक नहीं रहेंगे कि हमारे इलाके में कोई भी घर बिजली के बगर नहीं है पर सर सुनने में ये आया है बई किसी तरीके से ना मन मना के इन्होंने बिजली का करनेक्शन लगवा लिया था पर पतहे नी कर्मे सामने क्यों कटबा लिया ओ चेहर्मेन को मेरी तरव सब्सक्रों कि इतने बड़े सिंगर की बिजली कटा दीना वैसे हमारे महक में की बuh बड़ी बेजिति है हां बिलकुल मैं अभी कहा जाता हूं सर, ओके सर, चेर्में अपनी टांक खामखार आता रहता है, एक मिनट, जो सर, जो सर, यह लो, तेंकियो सर, सर, जब से आप चेर्मेन बने हैं ना, पूरे पंजाब में जगमक, जगमक, जगमक हुई पढ़िया जी, कहीं देखता नहीं मुझे चमचागरी पसंद है, पर इतनी नहीं, अपने मैक में का क्या हाल है, मुझे अच्छी तरह पता है, काम की बात करो, सर, आपके हुकम मुताबिक मरासियों का कनेक्शन भी कार दिया, और उन पर ठोक के जुर्मना भी लगा दिया, बड़ा ही बेवकुफ है, सर, वो मैं चला जी, कहां, पागल खाने, बिजली लगवाने, आपने चलना है, चैरमन साब मेरे भी बिजली लगा दो, ये गया न लगवाने, आभी साठ चले जाओ, सर मैं अपनी फैक्ट्री की बात कर रहा हूं मैं तो गुज गया ने पतीले में तेरी फैक्ट्री में इगंटी भी साथ ले गया बजाओं क्या अभी पाला स्यां सरकार के द्रुबार में तुमारी इतनी चलती है यार वह गाउं का कोई फायदा एकरा दो मंत्री जीसे कहके गाउं की सड़की चोड़ी करवा दो यार वह सरपंच और तु सड़क चोड़ी करवाने के जगा अपनी बीवी को नहीं पतली करवा लेता वह थे पलते हैं आप लोग मंत्री साब को कहोगे वहारा कॉट सब Online करे क्रें कहने से आंटमै कॉछले बहुत बहुत थैंक्यू जी वेरी मच यह आपने बड़ा अच्छा किया जो डबा ले आए वैसे आप कुछ दूद शुद पीते लेकिन हमारी गाए आज जोरे पिकनिक गई हुई है फिर किसी दें जी चलो बेटा कमाल आप लोगों के घर तो जो भी आता है पाले-बाले के क किहने से उसका काम हो जाता है रानो अब मैं आमना लेडी थोड़ी सब्सक्रा सब्सक्रा आओ जी सोन्यो बैठो जी बिजली जब तुम मेरे पास नहीं होती मेरे दिल में टोटल अंधेरा होता आशू तुने मुझसे बिना पूछे अपने पेरेंट्स को मेरे घर क्यों भेजा भई मैंने कोई गैर कुनों नी काम थोड़ी न किया मेरे पेरेंट्स ने बड़ी हिज़र से तेरा रिष्टा मागा और तेरे पेरेंट्स मान भी गए और तुम भी तो यह चाती थी तुझे किसने आग कि में यह चाती थी तुम जाक कर रहा है आय यूज mandar केनग मी वो बात नहीं आशू मैं तुझे नहीं बदा सकती बात क्या है मतलब तु मेरे साथ सिरफ टाइम पास कर रही थी यह सब कुछ सब कुछ बहुत गलत हो गया तेक बिजली मैंने तुझे बड़े सच्चे दल से प्यार किया है और तुझे पाने के लिए मैं आखरी दम तक पूरी कोशिश करूँगा चाहे जो मर्जी हो जाए पिछी नहेरे येस सर अरे बई चीफ इंजिनियर मिस्टर जैन ने साड़े दस बजी आना था अब तक नहीं आये हां सर उनका मेसेज आ गया था कि वो एक घंटा लेट आएंगे क्यों? सर पावर हाउस गए है ना माथा टेक ने पावर हाउस? कौन सा पावर हाउस? सर आपको नहीं पता नहीं सर वो पाले बाले ने अपने घर का नाम पावर हाउस रख लिया है दूर दूर से आते हैं लोग वहाँ सर अपने काम करवाने ही पाले बाले के घर पाले बाले के घर? वो यार पाले बाले की खाचियत यह है वो काम तो सबका करवा देते हैं चाहे पैसे लेकर यार पैसे कौन सा उन्होंने आप रखने होते हैं उपर ही देने होते हैं बस फरक इतना है कि बेज़िती खुद कर देते हैं मैं आपको क्या समझाओं आप एक बात बताओ पाला बाला जी अंदर है मैं ना पिटे मूँ तु अंदर तेरा खांदान अंदर मैडम मेरा मतलब है की वो घर के अंदर है मौ सेन के कोठी कश हुए हुले तु साड़ी 11 बजे पता कर ले न हो मैड़म जी मेरा केस और तेरे सूडी केस वह तो जी गाड़ी में है गाड़ी मैं अंदरहा है सूल केस बगार ना तेरі वेल में दो तेलय के इस जया पबाजी आपकाईया लगता है म्दाच डता है इसा कि अतल कहिए यह मारी हुई है और तक आप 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 से इन्हों ने अपने घर का नाम भी पावर हाउस रखा हुआ है यह पावर हाउस वाला आइडिया बहुत बढ़िया है मैं तो कहता हूँ जोपड़ा साब हमें पंजाब के हर जिले और हर कस्बे में इस तरह के छोटे छोटे पावर हाउस बना लेने चाहिए इस तरह पाले और बाले जैसे बंदे हमें पावर दिलाते रहेंगी समझ गया ना इनका मतलब हमें वोटे दिलवाएंगे भाई पाले हम कैसे वोटे दिलवाएंगे हो सरदारा तु हमसे कहीं बूतों पर कबजा करवाने की तो निसोची जा रहा है रब जूटी बुलाए हमसे कलोनियों में घरगर जाके शिराब की बोत लेनी बांटी जाएंगी भाई की बजाए जाओ वजीरा विरोधियों की बेज़ती वाला काम हमसे नहीं होगा सोर अबदी कल को उनकी सरकार आगी तो हम किसकी मां को मासी कहेंगे और आपने तो बार यां बांटी होई है एक बार आप आ जाते हैं बाकी जो काम करते हैं वो तो दस साल के लिए भी टेक जा करो इतना सच भी नहीं बोलते हैं और सेवा बताओ कोई अम मोतियों वालों एक घुजारिश है हमारे घर से अपने सूटकेस जल्दी उठा लिया करो हम गरीबों को रात को खटिया डालके सोना भी होता है अच्छा आप लोग चलो बाकी लोगों को भी मिलना है वाजीवा और देठा बरकते बनी रहें जंटी वाली गाड़ियां भागती रहें जैड़ सेक्योरिटी बनी रहें अरे इहके करके प्राठा लाती तुम तो बस कामी चलाती हो पर लाती तो प्यार से हूँ ना बिजली बेटा लड़के वालों ने ब्यांकी तारीक पक्की कर ली है तू बता हम रॉयल पैलिस करें या नील कमल ममा मैंने इतनी जल्दी ब्यानी करा ना बेटा ऐसे कामों में देर नहीं करते सौ टांग अड़ाने वाले होते हैं ममा आप एक बार मेरी मरसी पूछोगे भ यार बिजली तो फिकर ना कर मैं करंट से मिलके सारे गलत फैमी दूर करती हो लेटर और यार मजाक मजाक में मैंने अपना ही प्यार कवा दिया पर यार हमने तो सब कुछ उसके बहत्री के लिए किया था ना हमने जान भूज कर उसको सदमा दिया ताकि वो किसे काम लग जा उसकी तो जिन्दगी बन गई पर मेरी उजड़ गई यार देख अब तु हिम्मत नहार होसला तो रख काटो आज वो स्टार है एक एक से लड़की है उसके पीछे यार देख बिजली चाहिए जो भी हो पर वो आज बिस सिर्फ और सरफ तुझे ही प्यार करता होगा समझी आपके हाथ में है आपको पता होगा मेरा चार लाक का भी स्पड़ि जबाक तो फिर बिजली कम भूका करो पिछले चेवीने से मेरा कनेक्शन काटा हुआ आपने बिजली तो है ने बिल कैसे आ गया ऑपिर क्या हो गया अगर भील आ घ जिरे दिरे बिजली विया जेगी क्या हो तुझे cultivate श्क ने मेरे गाड़ी में पाड्रॉल कं में इस तनकी हो दुने, यह पोरा में ज़ो मैं जिल्टी रांसे हां शबत शबत हुआ किया हुआ है निषैक है ठीक है छोड़ दू कि छोड़े दू छोड़े ठीक है अ हजआ है अ पहगिए पानों ने के पानी जा घर पर दॉटकर ड़े में उस्ट डोक्टर ड़े अखिआ मशुहूर सरदार थालियों के बाश्चा सुर्जी सिंग जी आज दिल का दौरा पढ़ने से चल बसे ये दिल का दौरा उनको तब पढ़ा उनका बिजली का बिर जब 6 लाक रुपए आ गया हालांकि उनकी बिजली चार महिने से कटी हुई थी सौरी हुई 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 कि माफ़तलना इलाथे शनर थालोने बिजली मैंच में के विलूद बहुत बला मोल्चा निताला देखे हमाली लाइट तौरेच आपके खिलाफ नारे लगा रहे हैं पता है मुझे अब क्या मिठा ही बाट हूं अब बंद कराओ इसे सर केबल वालों की बिजली न काट दें मैं जितनी बार भी आपका कोई नया गाना सुनती हूं न मैं आपकी और भी ज्यादा कायल हो जाती हूं पता नहीं क्यों पर आपके इस दर्द में पूरी तरह डूबने का मन करता है क्या मपूरी जी आपको पता ही नहीं है कि मैं आपकी कितनी बड़ी फैन हूं वैसे सच कुऊंँ पमी मैंने भी जब चार साल पहले तेरा पहली बार गाना सुना था ना एकदम मिश्कसा हो गया थ मैंने कभी सपने में में नहीं सोचा था कि मैं आपके इतना नजदीक आजाओंगी क्या हुआ कि जिसन नजदीक आने सिरू है नजदीक नहीं आ जाती पमी नजदीक तो अब मेरे कोई भी नहीं आ सकता उस भीवफा की जगा कोई नहीं ले सकता तुझे तुझे शिवका वो गाना याद है कौन सा के जाज मेनू आ गई ये गम खान दी होले होले रोके दिल पर चान दी बिजली तेरा अंदाजा ठीक था अब अब वो स्टार है और उसके आगे पीछे लड़कियों के कतार है पर वो तो तो पर चोड़ तेरी बात होई उससे जब मैंने उसको किसे और नहीं आगे पीछे लड़कियों कि और के बाहों में देखा ना मेरा तो बात करने का होसला ही नहीं पड़ा ईभी बिजली हुआ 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 है इस डूलक्री था पार अब हुआ है कर दो कर दो कि अब देखो यह कैसा दिख रहा है रहत बढ़िया लग रहा है बद्वार एक मिट जी हाई एक मण को पूछलू जरा बुद्वार कह रहे हैं बुद्व कम शुद्वार करो जी ठीक है फिर बुद्वार फाइनल है बाकी मिलके बाद करते हैं ओके जी कि अलो आ गया वहाई आशो आजा आजा जब पीपा वहाई मंद में फिक्स कर दी तेरी बुद्वार को मां को नहीं हग करेगा वाई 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 कमाल का जशन होगा लक्की का टॉप का सिंगर बुलाएंगे और जम के पंगड़े पावेंगे तिंगी तिंगी त अखियां लाके दर्द सहेडे बहुत गमादे लोगे नेडे दिल दी तड़िकन शोर हो गई रूने भी उनते निन पाया एवे अपनाया अप गवाया चंतिरा इश्क रास ना आया चंतिरा इश्क रास ना आया ओ काका व्याद मोले बड़ा दुखी जा होई जानना कोई नचनाला गीतला खुट चाड़िके असाने आच नचना नाड़े बोल्नी आच लेना तिरा ना सारी रात नेएओ जारी रात नेएओ जी जिए चितक ना ओ काका व्याद मोले बोल्नी आच लेना तिरा ना खुट चाड़िके असाने आच नचना नाड़े बोल्नी आच लेना तिरा ना आरी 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 आज कल कुडियां दी आज कल कुडियां दी एज याद त माड़ी एक था नहीं निपदी आएक था नहीं निपदी ताईयों दो दो था ते यारी आएक था नहीं निपदी तूना जिगरा या रादा शोटा जान लई तूना जिगरा या रादा शोटा जान लई पूरी कारी के नचांगे उच्ची बा उट चाड़िके असाने आच नचना ना जरा सुनो जी इगर आओ सारे दिन से पीरे और रात होने को आई अब तो बस करो फिर क्या हुआ अगर रात हो गई पार्टी तो पुरी राज चलेगी और साथ में ये गोली मामे की गोली ठा जलेगी ओ तितर टितर तितर तेरी खातर में कैवारी खालेश तर तू क्यों बदल गई ऑर बनाले मितर तू क्यों बदल गई पैघी बिनसे, पानी तुँ है चकणा आज पीड तो में का रिन्नी नहला घुट ताड के आसाने आज नचना नाडे बोलनी आज लेना तिरा ना सारी राथ नने यह CeC na नाडे बोलनी आज लेना तिरा ना जजमान हम तेरे पाइस चोड़े से काम से आये थे यह बीबी फकीर को और इनका घर वाला सरदार सुजीर सिंग शहीद ठालियों वाला यह कौन सी जंग में शहीद हुए थे वजीर साहब वो अपने बिजली मैक में से कनेक्शन की जंग लड़ते लड़ते शहीद हुए थे जी पर उनको तो दिल का दोरा पड़ा था ला क्यों वर्यां बिल्कुल ठीक है रहे हो सार यह तो टीवी पर भी आया था ख़वार में भ देखके पड़ा था वो तेरे मैक में के बंदे देख देखके पड़ा था वो कौन सा भूतों से कम है को जगा तो देख लिया कर अच्छा चलो मैं क्या सेवा कर सकता हूं और जब हमारी सेवा का मौका था तब तो आपने की नी अब कम से कम इस गरीब कोई 5-7 लाग का तो में मुवज़ा दिला देता पर मोत्यों वालों जब आखरी वकत उसके दिल की धड़कन बंद हुई वो तेरी बंद मीटर की तरफ यह तो देख रहा था क्यों में पाले अगर वो चलते मीटर की तारों को आथ लगा के मरा होता ना इसके मैक में की तो बल्ले बल्ले हो जुआज होना था शम्जाने सब यही कहा करें कि पंजाब में इतने फाल तूब जिलिया कि अलयुक तारह से चिपक चिपक मर रहे हैं मैं कहताूं सर्दारा यहां तक की तेरे लाक्य में कोई भूग से मरता है को ऑलता और आपको शोर मचाना चाओन है कर देखरा अगर हमारा घरवला मरे और अब बिजली से ही मरे और बस करो यह लगता है बात पर ले पड़ गई भात तो तुमारी ठीक है पीए साब जी सर चेर्मेन को कहके ना एक बड़ा सा पब्लिक फंक्शन रखवाओ जी उस फंक्शन मेरे हाथों मैडम को पांच लाग रुपय दिलवाओ ठीके जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया है ठीके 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 भर्याम इनको चाइशाय फिला अब वजीरा तेरी काड़िया भागती रहें वोगों को मुआवजे मिलते रहें जंडे जूलते रहें विजली के जटके लगते रहें वजी तरह वजीरा एक्शन क्या बात है क्या पुरी जी क्या बात है पमीच्ट आपने बैजा बैजा हो गई सिट डाउन सिट डाउन हो गई बैक आप यहां सो एक्साइटेड पता है शादियों का सीजन आ चुक है और शो इतने ज्यादा पुख हो चुक है मुझे लग रहा हमें कुछ नए पीर सांग सायर करने चाहिए शोल्स के लिए क्या हुआ क्यामपूरे जी नहीं पर में अब मैं और निका सकता हुआ अब यार बिजली तेरी शादिका कार्ड तो बहुत अचा चप है हम् हुआ यह क्या जिनी चमक इस कार्ड पे है तेरे चहरे पे क्यो नहीं जिस बिजली से करांट निकल जाए उसकी चमक कैसे रह सकती है कि देख पिजली अब तेरा धर्म यहीं बनता है कि तो जिस घर जाए वहीं रौश्णी दे मैं कोशिश करूंगी कि अपने दिल पर पहले हुए अंदेरे का एसास में किसी और को ना होने तो ओहो यार जल्दी करो आठ बचे तो बरात आजा नहीं है यहाँ तो इनका है जल्दी आपको लगी हुई है पुजा हाँ मैडम प्लीज जल्दी रेडी कर दो आठ बचे शो है मेरा हाज जी बिजली पम्मी बुर्जा आपका क्रंट क्यामपुरी के साथ शो है ना आइ मीन कि जोड़ी है आपके उनके साथ जोड़ी होती थी कभी अब नहीं है पर क्यों गाना छोड़ दिया उन्होंने गाना छोड़ दिया पर क्यों नाम पता थो उसका मैं नहीं जानती पर इतना सरूर जानती हूं किसी ने प्यार में उनको इतनी गहरी जोड़ पांचाई है, कि गाना तो दूर, वो अब जीना भी नहीं जाते है, वो बदनसीब लड़की मैं ही हूँ, हूँ, तू, पर तुम अपने अपको बदनसीब क्यों कह रही हूँ, तुम तो बहुत लगी हो, तुम्हें नहीं बता, वो तु कैसी उनकी हालत है न, उन्हें सिर्फ तुम बचा सकती हो, पर मैं क्या कर सकती हूँ, मेरा तुर्ज बया हो जाएगा, हुआ तु नहीं न, तुम कुछ भी करो, कैसे भी करो, प्लीज उने बचा लो, प्लीज, हाँ, बिजली, गर तुन्हें अब कुछ ना किया ना, तो अन पांचा जी, आपके हर कदम पे मैंने गोली चलानी है, ओ मामा जी कहीं मेरे गोडी ना भगा देना, ओ नो प्रोब्लम पांचे, ओ येस भी लोडेड, हाँ जी स्वीराट, आशू, एक प्रोब्लम आ गई है, डियर अब तो तेरी सारी प्रोब्लम्स मेरी है, बोल, अपना अब या दो दिन के लिए पोस्पोन हो सकता है, पोस्पोन, और ये कोई सरकारी मीटिंग है, जिसे दो दिन के लिए पोस्पोन कर देंगे, लगता है, पुछ नहीं हो सकता, शक तो मुझे पहले ही था, किसे गैरे इश्क में डूबा हुआ है, और अब हमारे पास ताइम ब दोने जल्दी करो ले बाले को भी ढूंदे चलो लेदा तो भाइ सेरा बांध करें निप्टा दो गए या कोई सेरा गाना पड़ेगा वह मामा हम किसी से काम है क्या सेरा तो गाना ही है पाता निकिस हाल पर थे तेरा सेरा गुंदले आई वीरा तेरे सेरे दा की मुल वीरा एक लख ते रेड हजार पहने एक लख ते वल्रूब यह कहां घूम रही है बरजाई तू कहां दी राथ को सड़के ना आप रही है यह को शॉपिंग का टाइम है या तू शॉप इंस्पेक्टर है जो तू कानों के शडर बंद करवाती फिर रही है तो कहा निया ना सुदा करन को देखा है कहीं करन तो बरजाई आज कल प्रधान दिल हार के बैठा और कुड़ी थो अंकल जी क्रण से प्यार करती है यानिकी आश्की और शुकराइब पहली बार वारे खानदां में को कुट्थे काम में पड़ा है अब तक तो हमारे खानदान में मस्खर ही पैदा हुए यह पहली बार मजनू पैदा हुए इस पें किसी लादला का दिलाया है बातें कम करो जल्दी से करेंट को ढूड़ो आर उसे कवोगी लडकी का ब्यां गई और नहीं होगे चैनल लडकी उठानी पड़ें गल्ल ठीक है तुम शहर में ढूंडो हम नेर पे ढूंडते हैं चलो शुक नहीं बात में दम है जो मेने सुना है मैं तुमको बताता हूँ उनका लड़का बिजली को उठाने की पूरी कोशिश करेगा तुम ऐसे करो उसी को ठालो करंट कोई उदर करी दुनिया उजड़ने वाली है और तू इदर नेरे में जुणू बखड़ रहा है और करंट पुतर अगर तुने अपनी मां का दूद पिया है ना यह कोई डायलग बोलने का टाइम है वह इसे सीधी बात समझा सीधी बात तो फिर पुतरा यह है कि जिस लगकी को तू प्यार करता है ना उसका संदेशा है कि मैं तिर को प्यार करती हूं और करती रहूंगी अगर तू मुझे आके बचा सकता है तो बचा ले आप मजाग तो नहीं कर रहे ना यह ले पुतर हम मरासियों की जिंदगी मज लेकिन प्यार मजाग नहीं होता जा अपने प्यार को बचा ले जा मेरे पुतर जा अपने खांदान की इजित रखी हो और जैसे हम मरासियों से शगन लिए बगार नहीं न लोटते और तू भी कुडी के बगार मत लोट नहीं है जीदी हमने चांदी के चल्ले नी लेने सोने के चल्ले लेने हैं हां जीदी जीजु को फोन करके बोल दो अगर नहीं खरीदे तो गोड़ी रोक के खरीदे ले ले यार सच्रीकार जी सच्रीकार जी सच्रीकार आपको ही बहुत बारी बारी परसी खटन के आसी की खटके लिए आंदा खटके लिए आदा बताऊं अब्याव मेरे पार जेदा अज ठाठा गोड़ियां चलाओं वो करैंट manipulation केश्म मेरे कार जेदार रहा झाँ अब्याव खटके भड़ीं करूड़ी यव खबव। जैसे आजा बड़ी सौन लग है उए जिस घोड़ी पर वापस चला जा सरदारा ना तू फूफा लगता इसका, जो तेरे कहने पर बरात वापिस ले जाएं हमारे फूफा जी का कुछ मत कहना, फूफा जी का बड़ी मिनित्ते करके बिठाया हमने मेरी बात सुलो कान खोल कर, बिजली जाएगी तो सिरफ मेरे साथ, क्योंकि वो सिरफ मुझे प्यार करती है मामा जी जादा पाकिस्तानी फिल्मों के डायलोग बोलने ही जुरूत नहीं चोड़ दो से, ये बात मुझे भी पता है कि अगर हम चाहें तो हमें से यहां से जिन्दा ना जाने दे पर तुछ से तो मैं अकेले ही निपटना चाहता हूँ तु मेरे साथ कमरे में चल, जो साबोत हड़ियों के साथ बाहर आएगा वो ही बिजली को लेकर यहां से जाएगा ये तु क्या कर रहा है आचो पुतर? डैट प्लीज, आप गोली खा के अपना बीपी सेट करो, मैं इसको सेट करके आया कमाल है? वो तु अपने शादी के कपड़े लाया है? शादी के कपड़े? वो शादी के कपड़े लाया नहीं है और मुझ ठाके बिजली को लेने आ गया मैं कुछ समझा नहीं देख करण मुझे पता है कि तु और बिजली वाकिक दूसरे को दिल से चाते हो पर मैंने भी उसे बड़े सचे दिल से प्यार किया और अब उसकी खुशी में ही मेरी खुशी है बाकी तेरी हिम्मत को भी मैंने परक लिया तु ऐसा कर तु मेरे शादी के कपड़े पहन ले और सहरा बांद ले ये क्या कह रहा है मैं कुछ समझा नहीं वो समझने को ये कोई अलजबरा का सवाल है सिंपल सी बात है तु मेरा सहरा बांद के जैमाला में बैठ हम दोनों विजली को सर्प्राइज देंगे थैंक्स आशू ये आशू नहीं क्या खामखा पंगा ले पुलिस को बुला के लए फंगे को अंदर कराता वह आशू की मामी वह अपने आशू ने उसको ऐसा सिद्धा करना है कि दुबारा किसी ब्राद के पास से नहीं गुजरेगा और भांजा किसका है गोडी मामे का आपने उसे अके लिए जाने ही क्यों दिया अभी तक नहीं आया और देरी कम्स शुकर रहा है अचू कर दिया फिनिश है ऑख फांजा किसका है गोडी मामे का अब पिजली मुझे पता चला एक करंट यहां आए था करंट यहां था हृँ हृँ वह आया था यहां लफंगा यह आशू ने पीठके भगा दिया या किसी कमरे में बंद कर दिय अब कुछ नहीं हो सकता, अब आशु मेरे निसीब में है, तुम दोनों कहा जा रही हो, जैमाला का टाइम हो रहा है, आशु वेट कर रहा होगा, अंटी इसमें वाश्रून जाना है, हम अब ही आए, चल चल जल्दी चल, जल्दी, करंट जरूर रही कही है, तु जल्दी उसे ढूंड और भाग उसके साथ, भरकातो, मैं कहा ढूंड सकती हूँ, अब तो जैमाला का बी टाइम हो गया है, ओहो, वो सब मैं संभाल लेती हूँ, तु जल्दी जल्दी अपने कपड़े मुझे दे, और तु कोई और डाल, जल्दी कर, हाँ, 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 तुम हो न, कि आपके भांजे के चांद जैसे चहरे को सारी दुनिया देखे, मैं अभी उठा देती हूँ, आशू लाओ, आशू, शर्माते नी, बैट, आशू, बात को सुन, आशू, ओहो, क्या म्यूजिक अचे धेल रहा है तू, आशू, ओहो, आशू, क्या हो गया, क्या कर र रूप को अच्छा थोड़ी ने लगता है, भाई साव, हम लड़की वाले है, इन लड़की वाले को क्या करने दीजिये, जो करते हैं, ये इस तरह की हर्कते करता ठीक ने लगता, हो, हो, मासी जी, बच्चे को एंजॉय करने दो, फिर तो शादी के बाद सारी जिन्दगी म केरी तरह रो ना ही, हैं? आजा मेरे बच्चे क्या होगे आजे लाओ जल्दी जैमाला लाओ पहले ही बड़ी देल होगा इस अपने लिए थोड़ा है यह क्या लड़का केसे बदल गया हमारा आशू कहा है और मुझे तो लगता है इसने अपने आशू को पीट के वापस घोड़ी पे चड़ा दिया पर आशू की शर्त के मुताबिक बिजली को जैमाला डालने का हब सर्फ मेरा है ठेरो में बिजली नहीं काटो हूं है लगता है हम गलत व्यां में आ गया है लड़का और ही लगता है कोई इसका मतलब आशू ने मेरे साथ दोखा गिया मैं उस कमीने को छोड़ूंगा नहीं पर करांट आशू नहीं तो तेरे लिए गुर्वानी दिया पर फिर तुने अपनी जगा दूसरी लड़की को क्यों क्योंकि इसको पता नहीं था कि मेरी जगाद दुले की ड्रेस में तूम हो यह तो सिर्फ तेरे साथ ही शादी करना चाहती थी पर यह तो बताओ कि कौन किसके गले में वर्माला डालेगा तुसे दो मिनट रुको बिजली अभी दुलन की ड्रेस पहन के आई चल बिजली पर आशू ब्यादे तो घड़ कर्ट के ड़े दे देंगे आशू तुना बिल्कुल नहीं जमझता तेरे ब्याके लिए मैंने नए कपड़े बनाए थे गयने गट्टे भी बनाए थे मेरा तो ऐसे घर्चा हो गया न सारा कोई बात नी मामी आप इसकी मामी बन जाओ ओहो आशू ओभई मामा मामी तो हम बन जाएंगे पर माबाप तो असनी बला ले वाजीवा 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 बढ़िया रॉनका शोनका लगी हो यहां पर तो जगन देने को पाला और मलम लगाने को बाला रब जूटी बुलावे लड़के का सगा बाप तो आ गया अब क मैं तो होगी करंड की ताई आशू तेरी ताई का है मैं हूँ आशू की ताई यह मैं फिर अपने कपडी और गेनी इधर पकड़ा ने भू मांगी चीजेशन की तो स्वाधिय अपना होता है घर तो चुलाल भी छोड़ देता है ये तो है, ये तो है, ये लेकर इट आगी तेरे अपनी दुलन इट, ये तो है, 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 य अब हमें पावर कट का कोई दर नहीं। नौ महीने के बाद बाला एक बच्चे का दादा बन गया। रूलिंग पार्टी फिर जीत कई। उसने खुश हो कर पाले को बिजली महकमे का चेर्मेन बना दिया। आद रूलिंग पार्टी फिर ज्याओ लेक से चेर्में लेक दिया। तंट पयों ही तर नच्चेश थेने मिच्चर गित्दा मॉनमों मुखिया। डोलो जाने बाड़ें चल चल पक्निया। व्रेत विजली सुड़के हप्पी, काल गॉंधा पेपी-पेपी बल्ले बल्ले बैपावर काट लग वे गया लैग्या मेकपते छुट गे पसीने पावर काट लग वे गया बल्ले बल्ले बैपावर काट लग आ रहे बल्ले बैपावर काट लग वे गया रहे सुती पईन उपखी दी चले मारा पावर काट लग वे गया रहे लैग्या बल्ले बैपावर काट लग वे गया एई बल्ले ब 내가 वे गया बल्ले फैमादी गया मों बतिया बली बली बैपावर काट लग और मुल थेहर 222 मत्तिये आए पrices चाम जो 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 न Sunday दो स्व depende सब्सक्यांच कृमन काई कर दोकал चूम नहीं object अजाल